Hello friends, welcome to smart Naukri channel. और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे देश की तमाम खबरों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो हाँ दोस्तों, कुछ महत्वपूर्ण ऐसी खबरें जो आपको जानने के लिए जो है ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमाम लोगों के लिए, जी हाँ दोस्तों, गरीब मजदूर भाई बहनों के लिए, साथ ही स्वास्थ्य कर्मचारियों के लिए, डॉक्टरों की जो है सुरक्षा के लिए कौन से जो है उपाय सुझाए हैं। जी हाँ दोस्तों, साथ ही आपको इस वीडियो के अंदर बताया जाएंगे कि 27 अप्रैल को क्या फिर से मोदी जी मुख्यमंत्रियों के साथ जो है बैठक करेंगे और क्या वापस से आपका लॉकडाउन बढ़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, और लॉकडाउन के बाद भी, जी हाँ दोस्तों, अगर कोरोना वायरस नहीं रुकेगा तो उसके बाद आगे का क्या प्रोसेस रहेगा, यानी आगे की क्या रणनीति है सरकार की, सब जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए। तो चलिए पहले खबर की तरफ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि देश के तमाम हिस्सों में, जी हाँ दोस्तों, देश के तमाम हिस्सों में, चाहे वो राजस्थान हो, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे पंजाब हो, चाहे गुजरात हो, कहीं पर भी जगह जाए तो काफ़ी जगहों पे जो है ये न्यूज़ आ रही है कि डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मचारियों की जो है टीम पर काफ़ी हमले हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश में तो एनएसए भी लागू कर दिया गया है इनके ऊपर। जी हाँ दोस्तों, आदित्यनाथ योगी ने जिन लोगों ने डॉक्टर और नर्सों के ऊपर पत्थर बरसाए थे उन सभी को एनएसए के तहत जो है गिरफ्तार कर लिया गया है। इसी बीच जो है केंद्र सरकार ने भी इस पर फैसला किया है कि अब आज से किसी भी डॉक्टर या किसी भी नर्सेस या किसी भी स्वास्थ्य कर्मचारी के ऊपर अगर हमला होता है तो उसके खिलाफ एनएसए लगाया जाएगा, कड़ी कार्रवाई की जाएगी ताकि ऐसी घटनाएं भविष्य में दोबारा ना हो। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 27 अप्रैल को लेंगे एक बार फिर से जायजा, सभी मुख्यमंत्रियों के साथ करेंगे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पे बात। जी हाँ दोस्तों, अटकलें लगाई जा रही हैं कि हो सकता है लॉकडाउन को बढ़ाने का फिर से एक बार फैसला, क्योंकि जब से लॉकडाउन बढ़ा है उसके बाद से भी जो है कोरोना वायरस रुकने का नाम नहीं ले रहा है। प्रतिदिन जो है तेरह सौ चौदह चौदह सौ से ज़्यादा लोग जो हैं संक्रमित हो रहे हैं और अभी तक इसकी वैक्सीन तैयार नहीं हो पाई है। फिलहाल ये बातें जो है अटकलें तेज़ हो रही हैं कि लॉकडाउन वापस से बढ़ने के जो है आसार ज़्यादा दिख रहे हैं, क्योंकि और कोई इसका ऑप्शन नहीं है, क्योंकि कोरोना जो है वैक्सीन जब तक तैयार नहीं हो जाती तब तक जो है लॉकडाउन ही एक बेहतर उपाय है इससे बचने का। भारत एक ऐसा देश है जहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या के मामले में नंबर दो नंबर पर आता है। जी हाँ दोस्तों, चीन के बाद अगर सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहीं है तो वो है भारत में। अगर यहाँ पे कम्युनिटी स्प्रेड हो जाता है, यानी कि सबसे ज़्यादा खतरा जो है पूरे विश्व में वो भारत जैसे देश में है, क्योंकि यहाँ पे जो है जनसंख्या की दर सबसे ज़्यादा है। इसलिए सरकार ने अभी तक जो है इस पे फैसला नहीं लिए हैं कि जैसे ही वो तीन मई आएगा उसके बाद अगर कोरोना वायरस की जो वैक्सीन अगर वो तैयार हो जाती हो जाएगा, अदरवाइज़ कुछ कुछ जगहों पे जो है छूटों के साथ जो है धीरे धीरे लॉकडाउन को खोला जाएगा, लेकिन यातायात की जो साधन है वो बंद रहेंगे। लेकिन दोस्तों इसी के बीच जो है खबर आ रही है उत्तर प्रदेश से कि उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है 300 बसें चलाकर सभी के नाक में दम कर दिया। जी हाँ दोस्तों, सभी राज्य के मुख्यमंत्री जो है इस बात से परेशान हैं कि योगी आदित्यनाथ ने 300 बसें चलाकर कोटा से सभी स्टूडेंट्स को यानी सभी बच्चों को जो विद्यार्थी थे उन्हें जो है अपने राज्य में वापस ले आए। इसी प्रकार जो है तमाम राज्यों के जो मजदूर हैं, जो गरीब हैं, वो लोग भी जो है चाहते हैं कि उनकी जो है सरकारें यानी राज्य सरकारें उन्हें वापस बुलाने के लिए बसों का इंतज़ाम करें। और इसी बीच जो है राजस्थान की जो है मुख्यमंत्री उन्होंने कहा है कि वो जल्द ही जो है इस बारे में सोचेंगे और जल्द से जल्द मजदूरों के जो है वापसी के लिए वो बसों का इंतज़ाम कराएंगे। फिलहाल लॉकडाउन चल रहा है, इसके बीच जो है केंद्र सरकार ने एक राज्य पर काफ़ी फटकार लगाई और वो राज्य है आपका केरल। किया दोस्तों, केरल में जो है लॉकडाउन का जो है सख्ती से पालन नहीं हो रहा है। काफ़ी जगह जो है दुकानें खुली हैं और लोग जो है भीड़ इकट्ठा हो रही है। इसी वजह से केंद्र सरकार ने केरल पे काफ़ी जो है फटका लगाते हुए कहा है कि अगर आप लॉकडाउन का सख्ती से पालन नहीं करेंगे तो इसका आपको जो है लिखित में जवाब देना होगा। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली sabse badi khabar आ रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा किसान योजनाओं के तहत सभी के खाते में दो दो हज़ार रुपये जमा करा दिए गए हैं, लेकिन कुछ किसान भाई बहनों के खाते में अगर ये पैसे जमा नहीं हो रहे हैं तो आप जल्द ही जो है संपर्क कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके जो है खाते में पैसे डाल दिए जाएंगे। अगर दोस्तों आपके भी खाते में पैसे अभी तक नहीं आए हैं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर करें ताकि हमें पता चले कि आप कहाँ से हैं और आपका स्टेट बताइए कि आपको कहाँ से हैं, कहाँ से बिलोंग करते हैं और अभी तक आपको पैसे नहीं मिले हैं। तो दोस्तों अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली sabse badi khabar यह है कि जनधन खाता को लेकर तमाम लोगों के बीच में जो है अटकलें हैं कि जिनके पास जनधन खाता नहीं है उन्हें पाँच सौ रुपये नहीं मिले। जी हाँ दोस्तों, अब जनधन खाता खोलना हुआ आसान। अब आप अपने घर बैठे भी जो जन जनधन खाता के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, उसके बाद उसको भरना है और उसके बाद आपको एक बार बैंक में विजिट करना है, उसके बाद आपको एक रुपये कार्ड दिया जाएगा और उसके बाद जो है आपका खाता जनधन खाता में बदल दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए आपको सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी करना है और आप एक एक करके, जी हाँ दोस्तों, एक साथ भीड़ जमा करके बैंक नहीं जा सकते हैं। तो इन बातों का विशेष ध्यान दीजिएगा। उसके बाद आप जाके बैंक में जनधन खाता खुलवा सकते हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर है रोजगार से संबंधित। रोजगार को लेकर काफ़ी लोग जो है परेशान हैं क्योंकि लॉकडाउन के बाद अगर अगर लॉकडाउन खुलता है तो उसके बाद सबसे बड़ी अगर समस्या है देश के सामने तो वो है बेरोजगारी, क्योंकि बेरोजगारी की संख्या जो है पहले से ही भारत में बहुत ज़्यादा थी और आज़ादी के बाद अब तक की सबसे ज़्यादा जो है बेरोजगारी की संख्या इस समय है। जी हाँ दोस्तों, अप्रैल दो हज़ार बीस में सबसे ज़्यादा बेरोजगार लगभग सात करोड़ से ज़्यादा लोग जो हैं जिनकी नौकरियों पे जो है तलवार लटक रही है। इसी बीच में जो है तमाम कंपनियों के मालिकों ने और प्राइवेट सेक्टर के मालिकों ने जो है सरकार से गुहार लगाई कि वो जल्द ही जो है कोई राहत पैकेज घोषणा करके इन तमाम रोजगार को बचा सकते हैं, अन्यथा सात करोड़ लोगों की जो है नौकरी पे तलवार लटकी रहेगी। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि जो जो लोग, जी हाँ दोस्तों, तमाम जो मजदूर हैं, जो गरीब हैं, जो दूसरे राज्यों में फंसे हुए हैं, यानी कि काम के सिलसिले से जाते हैं, वहाँ काम करते हैं, लेकिन उनका राज कहीं और है, यानी कि वो फंसे हुए हैं, ऐसे तमाम लोगों से उन्होंने कहा है कि आप लोग अपने राज्य में रहिए, आपके खाने पीने की पूरी व्यवस्था सरकार उठाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको राशन नहीं मिला तो आप किसी भी राशन की दुकान पे जाइए, वहाँ पे अपना पहचान पत्र दीजिए और आपको जो है जितने परिवार में आपके सदस्य हैं उस हिसाब से आपको पाँच पाँच किलो चावल, पाँच पाँच किलो गेहूँ जो है मिल जाएगा। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर है केंद्र सरकार से आ रही है, यानी कि दिल्ली। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली के केजरीवाल ने कहा है कि तमाम लोगों को, जितने भी गरीब हैं, जितने भी गरीब तबके के लोग हैं, उनसे उन्हें जो है किट दिया जाएगा। जो ये किट के अंदर क्या होगा, यहाँ पे आपको किट के अंदर मिलेगा पाँच किलो चावल, पाँच किलो गेहूँ, शक्कर, चाय पत्ती, तेल, साबुन, ये सारी चीज़ें जो है एक किट के माध्यम से प्रोवाइड की जाएगी और तमाम गरीबों के लिए जो है बांटी जाएगी। इसी बीच केंद्र सरकार ने यह भी कहा है कि जो बच्चे, जी हाँ दोस्तों, जिन बच्चों जो है स्कूल्स में पढ़ते हैं उनके जो है ट्रांसपोर्ट की फ़ीस, यानी कि अगर आप स्कूल फीस आपसे कोई ले रहा है तो अगर ट्रांसपोर्ट की फ़ीस इसमें ज्वाइंट है तो आप उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यानी कि आपको स्कूल की फ़ीस नहीं भरनी है तीन महीने के लिए, लेकिन उसमें सिर्फ ट्रांसपोर्ट यानी जो बसों का किराया है वो नहीं देना है, बाकी आपको फ़ीस देनी होगी, क्योंकि बाकी जो टीचर्स हैं उनके भी जो उनकी सैलरी आगे उनको स्कूल्स को देना पड़ता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज के इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिल गया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट के लिए।